Namaskar दोस्तों, मैं Rajesh Bhargava स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने educational channel Entranciology पर। दोस्तों, इस वीडियो का हमारा जो विषय है वो है rational numbers and irrational numbers, यानी कि परिमेय और अपरिमेय संख्याएं Maths में। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले मैं एक बार फिर से बताना चाहूँगा कि अगर अभी तक आपने हमारा channel सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिए और साथ ही साथ bell icon को भी प्रेस कर दीजिए। फ्री स्टडी मटेरियल के लिए आप हमारी website Entranciology.com पर भी विजिट कर सकते हैं। आप हमसे हमारे सोशल मीडिया पेजेस के थ्रू भी जुड़ सकते हैं, जिनके एड्रेसेस जो हैं वो स्क्रीन पर दिए हुए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा topic rational numbers and irrational numbers. तो दोस्तों, रेशनल और Irrational Numbers के बारे में डिस्कस करने से पहले थोड़ा सा इंटीजर्स के बारे में यहाँ पे डिस्कस करते हैं कि जो इंटीजर्स होते हैं वो क्या होते हैं। ठीक है, इंटीजर्स आपने Maths में पढ़ा होगा, जो काउंटिंग इंटीजर्स जो होता है, काउंटिंग नंबर्स जितने भी हमारे होते हैं वन टू थ्री फोर फाइव, ये आगे तक जो भी नंबर्स हैं, उसके बाद जीरो, उसके बाद निगेटिव ऑफ जो हमारे काउंटिंग नंबर्स होते हैं minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, इस तरह से। ठीक है, तो ये जो पूरा सेट होता है वो कहलाता है इंटीजर्स का। ठीक है, अगर हम वन की बात करें इंटीजर है, फाइव की बात करें इंटीजर, अगर हम एक हज़ार एक की बात करें इंटीजर है, जीरो भी एक इंटीजर होता है, और ठीक है, और उसके बाद जो माइनस वन है वो भी एक इंटीजर है, और माइनस फाइव, तो ये पूरा सेट है। ठीक है, पूरा सेट है, ये इंटीजर्स का कहलाता है। जितने भी काउंटिंग नंबर्स होते हैं जीरो और negative of the counting numbers, ये सारे जो हैं हमारे इंटीजर वैल्यूज जो हैं वो कहलाती हैं। और इंटीजर्स को जो है हम हिंदी में यहाँ पे कहते हैं पूर्णांक। क्या कहते हैं? पूर्णांक इसे बोला जाता है हिंदी में इंटीजर्स को। ठीक है, तो इंटीजर्स बताने का मेरा एक यहाँ पे जो है एक मकसद है। आगे अभी मैं आपको जब रेशनल और Irrational नंबर के बारे में अगली स्लाइड्स में बताऊंगा तो आपके लिए उपयोगी होने वाला है। तो इंटीजर्स जो होते हैं सारे काउंटिंग नंबर्स वन टू थ्री और आगे आगे, और उसके बाद जीरो और minus one, minus two, minus three and so on. ठीक है, तो इस तरह से ये इंटीजर्स होते हैं। अब आगे हम रेशनल और Irrational Numbers को डिस्कस करते हैं। चलिए नेक्स्ट स्लाइड पर। तो दोस्तों यहाँ पे अब हम डिस्कस करते हैं स्लाइड पे रेशनल नंबर। ठीक है, अब रेशनल नंबर्स क्या होता है, मैंने आपको इंटीजर्स बता दिया है। रेशनल, मैं यहाँ पे डेफिनेशन बता दूंगा, मैं पूरी यहाँ पे लिखकर आपको नहीं बताऊंगा कि रेशनल नंबर वो होते हैं जिनको हम पी, पी अपॉन क्यू की फॉर्म में जो है एक्सप्रेस कर सकते हैं, लिख सकते हैं। ठीक है, बट शर्त यह है कि क्यू की वैल्यू जो है, क्यू की जो वैल्यू है वो ज़ीरो नहीं होनी चाहिए। ठीक है, ऐसे जितने भी नंबर होते हैं वो रेशनल नंबर होते हैं। आपने हिंदी में आप पढ़ते हैं जो भिन्न वाले जो अंक होते हैं, भिन्न वाले, भिन्न का मतलब बटे वाले जो होते हैं, अगर मैं सिंपल भाषा में बोलूँ तो ये होते हैं रेशनल नंबर, यानी कि परिमेय जो संख्याएँ होती हैं हमारी वो पी क्यू की फॉर्म में हम लिख सकते हैं। अब जो पी, जो पी, जो पी होगा वो होगा कोई भी वो इंटीजर हो सकता है, राइट, ये भी कोई, और क्यू भी कोई इंटीजर हो सकता है। अब इंटीजर मैंने आपको देखो मकसद आ गया यहाँ पे इंटीजर बताने का कि इंटीजर कुछ भी हो सकता है, प्लस का नंबर हो सकता है, माइनस हो सकता है, ठीक है, और आ, कहीं ना कहीं वो आ, आप इंटीजर का ज़ीरो जो है कह सकते हैं, बट शर्त यह है कि क्यू कभी भी ज़ीरो नहीं हो सकता। ये याद रखिएगा विशेष तौर पे कि Q should not be zero. अगर आपको किसी भी नंबर को रेशनल नंबर कहना है तो शर्त यह है कि, कि पी क्यू को पी क्यू की फॉर्म में, पी अपॉन क्यू की फॉर्म में हम उस, उसे नंबर को लिख सकें, और क्यू की वैल्यू कभी भी, यानी कि जो डिनोमिनेटर होगा, ऊपर वाले को हम कहते हैं न्यूमरेटर और नीचे वाले को बोलते हैं हम डिनोमिनेटर, यानी कि पी को यहाँ पे जो पी होगा उसको न्यूमरेटर और नीचे वाले क्यू को बोलेंगे डिनोमिनेटर, ठीक है, अंश और हर हिंदी में जो होता है। तो क्यू की जो वैल्यू होती है रेशनल नंबर में वो कभी भी ज़ीरो नहीं होगी। अब मैं आपको यहाँ पे कुछ इनके एग्जाम्पल्स बताता हूँ। सपोज कीजिए मैं एक नंबर लिखता हूँ माइनस थ्री अपॉन फोर, तो देखिए थ्री इंटीजर है, क्यू की वैल्यू जो है वो ज़ीरो नहीं है, तो ये क्या है दोस्तों, ये एक क्या है, रेशनल नंबर, राइट। अब मैं लिखता हूँ एक और value one minus one upon two, तो ये भी क्या है, एक रेशनल नंबर है। मैं लिखता हूँ थ्री अपॉन फाइव, ये भी एक क्या है, ये एक रेशनल नंबर है, ठीक है। तो इस तरह से हम जो है रेशनल नंबर की बात करते हैं। तो रेशनल नंबर मैंने आपको बताया कि जो पी क्यू की फॉर्म में लिख सकते हैं, ठीक है, और क्यू की वैल्यू उसमें ज़ीरो नहीं है, और जो जो पी होता है क्यू होता है वो एक इंटीजर होता है, बट क्यू की क्योंकि ज़ीरो भी एक इंटीजर है, तो अभी यहाँ पे क्यू की वैल्यू हमने पहले ही बता दी है कि क्यू की वैल्यू उसमें ज़ीरो नहीं होनी चाहिए, कभी भी नहीं हो सकती एक रेशनल नंबर में, ठीक है। नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। तो दोस्तों अब डिस्कस करते हैं Irrational Numbers के बारे में, यानी कि अपरिमेय संख्याएँ क्या होती हैं उनके बारे में इस स्लाइड पे हम डिस्कस करते हैं। तो दोस्तों अभी मैंने आपको रेशनल नंबर्स के बारे में बताया कि जिन नंबर्स को हम p अपॉन क्यू की फॉर्म में लिख सकते हैं और q का q की जो वैल्यू होनी चाहिए वो ज़ीरो कभी भी नहीं होनी चाहिए, ठीक है, बाकी कोई भी वैल्यू चलेगी, इंटीजर्स चलेगा। तो इस अब इसका अपोजिट आप कर दीजिए उल्टा कि जो नंबर p अपॉन क्यू की फॉर्म में नहीं लिखे जा सकते, ठीक है, बिल्कुल रेशनल नंबर का उल्टा जो हो गया, ठीक है, जो अपोजिट।
उन नंबर्स को हम कहते हैं जो पी अपॉन क्यू की फॉर्म में नहीं एक्सप्रेस किए जा सकते, लिखे लिखे जा सकते, उन्हें कहते हैं हम Irrational Numbers, ठीक है। तो Irrational Numbers जो होते हैं वो नेचर में नॉन टर्मिनेटिंग होते हैं, नॉन टर्मिनेटिंग। बहुत लंबा एक नंबर निकल जाता है पॉइंट में और आप उसमें जो है लंबी लंबी जितना भी आप डिवाइड मतलब आगे इसकी वैल्यू खींच सकते हैं जितनी मर्जी, तो वो कभी भी उसका जो रिमाइंडर है वो कभी भी ज़ीरो नहीं आएगा। तो वो नंबर एक तरह से नॉन टर्मिनेटिंग हो जाएगा, वो नंबर कभी ख़त्म ही नहीं होगा। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपसे कहूँ कि टू का स्क्वायर रूट क्या आना चाहिए, ठीक है, तो टू का जो स्क्वायर रूट आएगा वो आएगा वन पॉइंट कुछ इस तरह से जो है टू का स्क्वायर रूट आएगा, और उसके बाद भी जो है ये इस तरह से टर्मिनेट मतलब टर्मिनेट नहीं होगा, आगे भी नंबर चलता चला जाएगा। तो आप इस नंबर को जो स्क्वायर जो ये एक टू जो है वो एक परफेक्ट स्क्वायर नहीं है किसी भी नंबर का, तो कुछ इस तरह की जो वैल्यूज़ हैं वो हमें मिलती हैं इसमें देखने को, ठीक है। और अगर मैं इसी तरह से बात करूं कि जो स्क्वायर रूट थ्री का, क्योंकि थ्री भी कोई परफेक्ट स्क्वायर नहीं है किसी नंबर का, तो इसका भी नंबर कुछ हमें इसी तरह का नॉन टर्मिनेटिंग मिलेगा कुछ आपको देखने को, और ये भी जो है इसका भी कहीं एंड नहीं होगा। तो इस तरह से जो नंबर्स होते हैं हमारे पास वो कहलाते हैं हमारे Irrational नंबर। और Irrational नंबर जैसे मैं पाई की बात करूं, पाई की जो वैल्यू होती है वो जो हमारी होती है, वैसे तो साधारणतः हम उसको एक एस्टिमेट करके हम बाईस बटे सात यानी ट्वेंटी टू अपॉन सेवन लिख देते हैं। अगर मैं उसकी जो डेसिमल वैल्यू की बात करूं तो आपको जो पाई की वैल्यू है वो डेसिमल में आपको कुछ इस तरह की मिलेगी, ठीक है। और ये भी आगे नंबर जो है नॉन टर्मिनेटिंग आएगा। बाईस बटे सात जो है पाई की वैल्यू तो हम लिख देते हैं मैथ्स में, सर्कल वाले जो चैप्टर है उसमें ज़्यादातर ये यूज़ होती है पाई की वैल्यू जो है सर्कल का एरिया और उसकी जो सरकमफ्रेंस वगैरह को निकालने के लिए, ठीक है। तो इस तरह से जो है हमारे Irrational नंबर जो हैं इस तरह के होते हैं कि जिन्हें हम पी, पी जो पी अपॉन क्यू की फॉर्म में हम नहीं लिख सकते हैं, ठीक है, just opposite to the rational number, ठीक है। तो आप आशा करता हूं कि आपको जो है ये टॉपिक समझ में आ गया होगा। जो रेशनल नंबर इंटीजर्स पहले मैंने आपको बताया, फिर मैंने आपको इंटीजर्स का यूज़ करके मैंने आपको रेशनल नंबर समझाया कि क्या होता है जो पी अपॉन क्यू की फॉर्म में जिन नंबर्स को हम लिख सकते हैं, और लेकिन वहाँ पे क्यू का जो मान है, क्यू की जो वैल्यू है वो ज़ीरो नहीं होनी चाहिए। उसके अपोजिट, उसके उल्टा Irrational Numbers वो होते हैं जहाँ पे जिन नंबर्स को हम p अपॉन क्यू की फॉर्म में नहीं लिख सकते हैं, जो नेचर में नॉन टर्मिनेटिंग होते हैं। जैसे कि स्क्वायर रूट्स की जो नंबर्स परफेक्ट स्क्वायर नहीं होते, उनका जो स्क्वायर रूट होता है, वर्गमूल होता है, वो नंबर ज़्यादातर आपको मिलेंगे कि आप देखेंगे कि वो नंबर जो है Irrational Numbers हैं उनमें से ज़्यादातर, ठीक है। तो आशा करता हूँ कि ये जो टॉपिक है वो आपको समझ में आ गया होगा। और अगर आपको इस, इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन है या आप कुछ डिस्कस करना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। Thanks for watching, please subscribe our channel. तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करना ना भूलें, और अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर जरूर करें अपने जानने वालों के साथ, अपने दोस्तों के साथ। और अगर हमारे चैनल पे आप नए आए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ bell icon को भी प्रेस कर दीजिए। फ्री स्टडी मटेरियल के लिए आप हमारी website Entranciology.com पर भी विजिट कर सकते हैं। आप हमसे हमारे सोशल मीडिया पेजेस के थ्रू भी जुड़ सकते हैं, जिनका लिंक जो है वो स्क्रीन पर दिया हुआ है। तो दोस्तों मिलते हैं बहुत जल्दी एक और नए वीडियो में एक और अच्छे से टॉपिक के साथ। तब तक के लिए स्टडी करते रहिए Entranciology के साथ। मैं हूं Rajesh Bhargava, नमस्कार।